ओच्छरोर थानशेतर अंतरगत सेलेंडर से गैसर इसाव के चलते हुए आगजनी की घटना में एक गरीब परिवार का आश्याना खाक होने की दुखट घटना सामने आई है तो यहार से कुछ दिन पहले घटना में आगजनी होने से पूरे परिवार का रो रो कर हाल बेहाल है आगजनी में घर के अंदर रखे जेवरात, नकदी, खातर सामगरी सहे दस्तवेज चल गए हैं पीडिक परिवार ने प्रिशासन से मदद की मांग की है जानकारी के मताबिक ग्राम रिक्षा पुरवा निवासी छविलाल पटेल की बहुत सरोज बीती शाम करीब 6 बजे घर के भीतर गैस सिलेंडर से खाना बनाने गई थी त्योंकि उसमें रिसाफ हो रहा था और जैसे ही सरोज ने गैस चूलह जलाया आग ने पूरे कमरे को आक्रोश में ले लिया जानकारी मिलने पर डाल हंड्रेड और फाइर ब्रिगेट को सूचना दी लेकिन काफी देर तक मदद नहीं पहुची जिसके बाद ग्रामीनों ने एक जोटोकर करीब दो घंटे की मश्यक्त के बाद तीन मोटर पंपों की मदद से आग पर काबू पाया तब तक घर के अंदर रखे सोने चान्दी के जेवरात, खाद सामगरी और 30,000 की नगदी सहित सभी महत्वकून तस्तावेच चल कर खाग हो चुके थे आग जने की घटना में करीब 2,30,000 रुपे का नुपसान हुआ है एक दम से आगे ठाट में छुब गई, हम उनको समने बाहर निकाल दिया सम पूरा देरा था ये कामरात में और पूरा सब जल गाया जीव साम को क्या हुआ कि जैसे ही वह हमारी भावी हैं खाना मनाने के लिए हां आई उन्होंने चूला चालू किया उस पर चार चड़ाई ते निम्याग पकल लिए उसने सिलेंडर ने तो उन्होंने आद घंटे तक बहुत कोसिस की बुझाने की उसे आग नहीं बुझाई और इतने में गाऊंजों मनलफ पुलिस को फोन लगाई फायर को फोन लगाई लेकिन बख्ट पर यहां कोई नहीं बुझालत पाए इसलिए कंदल्फ त्रवेत खाई ओको नहीं पोड़ें तीन पंप चालू सब्सक्राइब कपड़ी अपरी सब जल गया जी प्रोपर्टी की सब्सक्राइब कागाज सब्सक्राइब